हेलो एवरिवन, CLC के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है, मैं अनुमान जाएंगे टीम केमेस्ट्री CLC सीकर, लास्ट सेशन में आपने जो है वो फर्स्ट टॉपिक कंप्लीट किया था मूल कंसेप्ट, आज मैं इस प्रिविएस येर के गुशन की सीरीज के अंदर फिजीकल केमिस्ट्री का सेकिंड टोपिक लिखे आया हूँ, इसमें अपन डिसकस करने वाले है रेडोक्स रियक्शन के साथ साथ ही एटोमिक इस्ट्रक्चर, अल्मोस इन दोनों चैप्टर से रिलेटेड अगर बात करें, तो लास्ट 10 येर में 35 कोश के आसपास है 20 से 22, इसका मलब on average अगर कोशन की बात करें, तो पर येर जो है, वो दो कोशन एटोमिक इस्ट्रक्चर के और एक कोशन जो है, वो रेडोक्स रियक्शन का आता है, आईए डिसकस करते हैं किस टाइप ये कोशन बनते हैं, ठीक है, वोई तरीका वापस साथ मे important point बताते हुए, जिससे आपको ये समझ माएं कि exam में कोशन का criteria क्या रहा, उनके आसपास अगर कोशन और आता है उसी type का, तो उसे अपन कैसे discuss करें, ठीक है, आईए, सबसे पहले NEET 2018 का ही कोशन है, the correct order of nitrogen compounds in its decreasing order of oxidation state, ठीक है, nitrogen योगिकों में इनकी oxygen अवस्ता का गड़ता हुआ सई करम है, पहले अपन बात कर लेते हैं, मैं वही point बोलने वाला हूँ, जो exam में आपके कोशन solve करने में help करने वाले है, ठीक है, अब अपन ये चीज़ चेक करना prefer नहीं करेंगे, कि oxidation number क्या होता है, बस oxidation number के rules आप याद रखें, rules of oxidation number क्या है, जो आपको use लेने होते ह पहला rule जो है, वो ये है, कि अगर कोई भी element अगर free state में होता है, तो free state में उसका oxidation number जो होता है, या oxidation state जो होता है, वो 0 होता है, second number, combine state में अगर बात करें, in combine state, तो दिखिएगा, combine state में, first A group का oxidation number जो है, वो plus 1 है, first A group बोले तो lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium, second A group के लिए अगर अपन बात करें, तो second A group का oxidation number है, वो plus 2 है, aluminium का plus 3 है, fluorine का always minus 1 है, chlorine, bromine, iodine का generally minus 1 है, ठीक है, आगे अगर बात करें, oxygen का अगर oxide के format में है, तब minus 2 है, अगर per oxide है, basically जो होता है, वो oxidation number एक item का होता है, तो oxide की species तो यह हो गई, per oxide यह होता है, O2 2 minus, अगर O2 2 minus हुआ, तो इसका अगर दो oxygen atom के उपर मिलके जो 4 जा रहा है, वो minus का 2 है, तो एक oxygen atom पे कितना आएगा, minus का 1, अगर minus का 1 आएगा, तो per oxide पे minus 1 हो गया, super oxide पे अगर बात करें, तो super oxide होता है, O2 minus 1, तो minus का हाफ हो जाएगा, ठीक है, O2 minus 1 है, तो दो oxygen atom के उपर चार जाएगा, minus का 1 तो एक के उपर कितना हैगा, minus का 1 by 2, तो super oxide minus का हाफ हो गया, hydrogen की अगर बात करें, तो generally plus 1 होता है, बट in case of metal hydride जो होता है, वो होगा कितना, minus 1, ये लीजेगा, ये कुछ मैंने rules लिखे, combine state में, ये दो rules होगे, third number rule जिसका आपन सबसे ज़्यादा use करते हैं, वो third number rule ये है, sum of oxidation number जो होता है, of atoms, is equal to, charge on species, इसके equal होता है, ठीके, इसका जिसे use कैसे करना है, अब जिसे आपने ये लिखा, H2S, sulfur का oxidation number calculate करना है, तो आपने बुला, sum of oxidation number of atoms is equal to charge on species, तो अपने hydrogen का पता है, कि hydrogen का plus 1 होता है, तो 2 hydrogen है, तो 2 into plus 1, sulfur का मैंने x consider कर लिया, इसके उपर इनका सब का sum कर लिया, charge कितना है, compound के उपर 0, तो यहां से x equal to कितना आएगा, minus 2 आजाएगा, एकस के equal आजाएगा, minus 2, similar way मैं आपने बुला, ammonium आएन है, ये लिजिएगा, nitrogen का calculate करना, x consider क्या hydrogen का plus 1, 4 hydrogen का plus 4, equal to plus 1, तो x equal to minus का 3, याद आएगा, ठीक है, nitrate चीह अगर आपको, nitrogen का x consider किया, 3 into minus 2, equal to minus 1, x equal to plus का 5, ये मैंने कुछ rules बोले है, oxidation number calculate करने के, ठीक है, इन rules का, मलब first और second rule का use करते हुए, third number वाला formula आपको use करना है, sum of oxidation number of all atoms, is equal to charge on the species, उसका use करके, जो भी unknown element होगा, उसका oxidation number calculate किया जा सकता है, मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी, इनी rule का use करना है, और आपको correct increasing order, जो है, oxidation number का calculate करना है, the correct order of nitrogen compounds in decreasing order, decreasing order का मतलब सबसे पहले जो होगा, वो highest होगा, और उसके बाद lowest होगा, पहले ये भी पता हो, ठीक है, अपने पास compound HNO3 है, ये लिजेगा HNO3 सबसे पहले, ठीक है, HNO3 में इसका होगया plus 1 hydrogen का nitrogen का x, oxygen का 3 into minus 2 equal to 0, x equal to plus का 5, HNO3 में plus 5 है, ये लो, उसके बाद NH4, CL, आप चाहो तो इसको break कर दीजेगा, NH4 plus or CL minus में, अभी मैंने calculate करके बताया था, NH4 plus CL minus में, तो x बराबर आया था, minus का 3, ओके, NO वाला case आया, तो NO में nitrogen का x consider क्या, oxygen का minus 2 equal to 0, तो x equal to plus 2, N4 नमबर, N2 free state में हैं, तो 0 आयेगा, free state का मतलब किसी के साथ combine ही नहीं हुआ, तो highest to lowest जाना है, तो 5 है, ये first number पे रहेगा, plus 2 second number पे रहेगा, ये third पे रहेगा, और ये fourth पे रहेगा, इसका मतलब, ammonium chloride का सबसे कम होना चाहिए, decreasing order पूछा है, इसका मतलब, fourth is the correct answer, okay, fourth इसका क्या आद आएगा, correct answer आएगा, oxidation number के rules हो गए सारे, खेक है, use condominion आपको सिखा दिया, ये increasing order, decreasing order, इस type से question पूछा जा सकता है, आपसे, okay, question number second पे बात करते हैं, निम्नलिकित अभी करिया में, carbon की oxygen संख्या में क्या परिवर्तन होता है, what is the change in oxidation number of carbon, in the following reaction, निट 2020 का, अब rules वो ही है, वो जो मैंने बता दिया, carbon का oxidation number कहां से कहां change हुआ, ये आपको बता नहीं, चलो, carbon का oxidation number CH4 में बात करें, सबसे पहले, तो x plus 4 into plus 1 equal to 0, तो x बराबर minus का 4 आगया, इदर है उगया CCL4, ये x, chlorine का generally minus 1 होता है, तो x बराबर इदर plus 4 आगया, minus 4 से plus 4 change हुआ है, चेकल दिजिए का minus 4 से plus 4 किदर है, first option में minus 4 से plus 4, दिखेंगा, पहले और दूसरे question का trend से में, पहला question अगर आप से हो गया है, अगर आपने वहाँ पे oxidation number के rules समझ लिए है, उसी question को second part पे आपने apply किया, first वाले में directly किसी element का compound के अंदर oxidation number कूछा जा रहा था, इस बार एक reaction लिखेंगा, आपको एक बार इदर oxidation number पूछ रहा है, एक बार सामने पूछ रहा है, तो दोनों side calculate कर लिजिएगा, ओके, चले आगे बात, next, third number question देखते हैं, अच्छा गुछा नहीं, in acidic medium, H2O2 changes, dichromate to CRO5, which has two oxygen, oxygen bond, oxidation state of chromium in CRO5, इसने बहुत किलियर सा बोल दिया है, कि एक अमलिय माद्य में, H2O2 dichromate को CRO5 में परिवर्थित करता है, जिसमें दो पर उक्साइड बंद उपस्तित है, CRO5 में chromium की oxycron अवस्ता है, एक बास सुनिया, यहाँ पर बात करता है, आप से गर यह पूछा जाए, range of oxidation number क्या होगा, range of oxidation number क्या होगा, तो आप सिंपल सा इसा बोलेंगे, N-8 to N तक होगा, range of oxidation number क्या होगा, N-8 से लेके N तक होगा, अच्छा, where N is equal to number of valence electron, जैसे chlorine के लिए, chlorine का electronic configuration होता, neon 3S to 3P5, outer moose cell में कितने electron है, 7 है, valence cell में अगर 7 electron है, तो 7-8 से लेके, 7, इसका मदलब, minus 1 से लेके, plus 7 इसकी range होगा, इसका मदलब chlorine का इससे बार, oxidation number नहीं आना चाहिए, ठीक है, similar way में, sulfur के लिए अगर आपन range की बात करे, तो sulfur का electronic configuration में, neon आएगा, उसके बाद 3S to 3P4 आएगा, तो range ज़ाएगा, minus 2 से लेके, plus 6 नहीं, यह लो, ओके, अब इससे बार नहीं जाए, आपने एक्जाम्पल लिखा, H2SO5, keros acid इसका नाम है, sulfur का oxidation number आपको calculate करना है, आपने formula लगाया, 2 into plus 1, plus sulfur X, plus 5 into minus 2, equal to 0X, बराबर आगया, plus 8, चुँ गलत है, क्यों गलत है, sulfur का highest oxidation number कितना हो सकता है, plus 6, इससे बार तो जाना नहीं चीए था, plus 8 आया, इसका मतलब गलत हो गया, अब गलत क्यों हुआ है, बड़ा है ना, अगर बड़ा है, इसका मतलब CDC बात है, oxidation number कम आना चीए था, ये कम तब ही आ सकता है, जब यहाँ पे यह वाला oxidation number कम हो जाए, यह वाला आप change करनी सकते हो, oxygen का आपने minus 2 माना है, according to oxide, लेकिन real team oxide है वही नहीं, इसके दर सारे, इसमें कुछ पर-oxide भी ठीक है, इसकी वज़े से जो है, इसका oxidation number abnormal आ रहा है, जैसा आप expect कर रहो है, वैसा आ नहीं रहा है, तो इस condition में आप क्या केजिएगा, इसको पर-oxide consider करेंगे, अब आपके दिमाग में आता है, इसका structure तो चलो हम जानते हैं, नहीं जानेंगे तो, उस condition में आपको क्या करना है, पर-oxide linkage हमेशा O2, 2- होता है, इट मिस oxygen single bond oxygen होता है, यह पर-oxide linkage होता है, अगर यह पर-oxide linkage है, यह अगर पर-oxide linkage है, तो इसका मतलब यह हो गया, दो oxygen एक साथ रहना चाहिए, तो पर-oxide दो-दो consider करें, पहले दो करूँगा, फिर चार, या तो दो पर-oxide यह चार है, तो दो consider करने के बाद, उसके बाद oxidation number calculate करो, अगर range में आ गया, इसका मतलब उसके अंदर पर-oxide दो यह, प्लस sulfur X, प्लस, तीन oxygen normal है, तो minus 2, प्लस 2 into minus 1, equal to 0, यह हो गया, cancel out, X बराबर plus 6, range में आ गया, इसका मतलब दो oxygen पर oxygen है, अब इसके structure के बात करें, तो इसका structure यह होता है, आपको पता है, यह दो oxygen पर oxygen है, oxygen, oxygen single bond with, negative charge, ठीके, तो जब भी ऐसा question आता है, तो उस समय आपको ध्यान रखना पड़ता है, अब किन-किन के बारे में ध्यान रखना चीए, जिनके अंदर पर-oxide है, अब मैंने आपको बता दिया, तो एक तो यह example ध्यान रखना है, H2SO5 का, एक, ठीके, दूसरा example जो मैं बोल रहा हूँ आपको, वो यह ध्यान रखना है, H2, S2, O8, फिर इसी example पहते हैं, H2, S2, O8 में भी पर-oxygen हैं, कितने पर-oxygen हैं, दो इसमें oxygen पर-oxygen हैं, अगर दो पर-oxygen हैं, यह इसका structure होता है, इस sulfur का oxidation नमबर प्लस 6 हो गया, इसका प्लस 6 हो गया, formula से calculate करोगे तो प्लस 7, यह ध्यान रखना है, अब similar way में, यहाँ पे CRO5 का, अगर मैं calculate करता हैं, तो X plus 5 into minus 2 equal to 0, तो यहाँ से X equal to plus 10 आता, जो गलत होता, chromium का है, यह oxidation नमबर 6 हो सकता, इससे ज़्यादा not possible, तो CRO5 है, तो इसका butterfly structure होता है, इसने कहे दिया न, दो पर oxygen bond है, दो पर oxygen bond है, तो chromium का X consider किया, एक oxygen normal है, दो पर oxygen bond है, इसका बहुत चार oxygen पर oxygen की है, तो X बराबर plus 6, कितना आएगा, plus 6, यह तीन example आपको याद रखने हैं अब, ठीक है, जिन में abnormal oxidation state आएगा, पर oxygen की वज़े से, अगर आप उसे oxygen consider करते हैं, उस condition में उनके answer जो आएंगे, वो different आएंगे, और यहाँ पर answer क्या आता है, different आएगा, range से बार कभी भी oxidation नमबर नहीं जाना चाहिए, okay, next, fourth number question पर आते हैं, need 2019 का question है, the correct structure of tri-bromo-octa-oxide, tri-bromo-octa-oxide के सही सरचना क्या है, question यह पुछा हुआ है, ठीक है, यह 4 option, 1, 2, 3, 4, यहाँ पर यह question discuss करने का क्या sense है, वो भी बता देता हूँ, individual oxidation number calculate करना होता है, जब भी, individual oxidation number का मतलब क्या, एक compound के अंदर, जिस element का, जिस atom का oxidation number, या जिस element का oxidation number आपको calculate करने हो, उसके एक से ज़्यादा atom हो, bromine का calculate करना था, BR3, O8, bromine का calculate करना था, तो उसके number of atom एक से ज़्यादा थे, और अगर वो different different हो, उस condition में उनके oxidation number भी क्या आएंगे, different different आएंगे, इनके उपर चर्चा करते हैं, एक आपने कहा, किसर HNO3 है, तो मनें कहा, HNO3 में nitrogen का एक ही atom है, जिसका oxidation number calculate करना है, उसका एक ही है, तो यहाँ पे आप directly calculate करके, सिधा 5 लिग दिया, ठीक है, एक आपने का dichromate है, ठीक है, जिस element का आपको oxidation number calculate करना, उसके दो atom है, बट दोनों के दोनों atom कैसे है, आइडेंटिकल है, आइडेंटिकल है, उस condition में जो है, अगर आइडेंटिकल है, उस condition में आपको कोई मात्रपची करने के जुरूत नहीं, सिधा formula लगो, answer आजएगा, दोनों का oxidation number कैसा हैगा, आइगा, बट, तीन iron है, क्या तीनों के तीनों iron आइडेंटिकल है क्या, नहीं है, नहीं है, तो it is the mixed oxide, किसका mixed oxide है, FeO plus Fe2O3 का, इसका oxidation number जो आएगा, वो plus 2 आएगा, इन दो के oxidation number के आएगे, plus 3 आएगा, average 8 by 3 आएगा, अब अगर आप formula लगाते हो, तो आता है 8 by 3, और individual पूछा है, तब आएगा, plus 2, plus 3, plus 3, जब आपसे individual oxidation number पूछा जाए, उस समें आपको structure पता होना ज़रूरी है, तो individual oxidation के time structure requirement है, NCRT में कुछ structure लिखे हो है, उनके बारे में आपको just idea रखना है, तो एक तो यह एक ध्यान रखना है, Fe3O4 के बारे में, और बताता हूँ, तो पहला तो Fe3O4 हो गया, it is the mixed oxide of FeO plus Fe2O3, इसका oxidation number plus 2, इन दोनों का plus 3, plus 3, similar way में PB3O4, lead carbon family का है, जिसका oxidation number या तो plus 2 होता है, या plus 4 होता है, plus 2 या plus 4 है, तो या तो यह oxide है PBO का, और एक है mixed oxide PBO2 का, 2 raise to 1 में, तो plus 2, plus 2, and plus 4, यह लिजे, ठीक है, थर्ड नमबर, थायो सल्फेट S2O3, 2 माइनस, थायो सल्फेट का इस्ट्रक्चर यह होगा, S coordinate bond, S coordinate bond oxygen, O minus, O minus, एक बात यहां रखेगा, अगर A coordinate bond A बना हुआ है, उस condition में oxidation number यहां plus 2 आएगा, यहां minus 2 आएगा, A coordinate bond B बना हुआ है, electro negativity B की जादा है, अगर किसे electro negativity of A से, उस condition में भी यहां plus 2 आएगा, यहां minus 2 आएगा, ओके, और अगर यह बना हुआ है, A coordinate bond B, electro negativity A की जादा है, उस condition में कोई भी charge नहीं आएगा, इसका में दोनों के oxidation number क्या, 0, इस वाले सल्फर के लिए बात करते हैं, इस वाले सल्फर को 2 electron का loss यहां पे होने वाला, तो यहां पायेगा minus 2, यहां पायेगा plus 2, दो का यहां पे loss होने वाला coordinate bond plus 2, एक electron का loss यहां पे होने वाला, covalent bond की वज़े से plus 1, एक electron का loss यहां पे होने वाला plus 1, कितने हो गया total? plus 6 plus 6 minus 2 कितना आ गया? plus 6 minus 2 यह आदेगा तो thiosulfate minus 2 हो गया इधर plus 6 हो गया ओके? fourth number tetrathionate S4O62 minus tetrathionate tetrathionate यह होता है दो different type के sulfur है इसके अंदर यह वाला sulfur और यह वाला sulfur identical है यह दोनो sulfur identical है sulfur sulfur के बीच में electron transfer नहीं हुआ दो यहाँ पे लो से दो यहाँ पे लो से एक यहाँ पे लो से plus 5 plus 5 0 similar way में BR3O8 इसका structure यह होता है bromine, bromine, bromine double bond O, double bond O, double bond O bromine, bromine में electron का कोई transfer नहीं ठीके इस वाले का plus 6 यह दोनो identical है plus 6 यह वाला plus 4 इसलिए यह structure याद रखने ठीके एक last बात कर लेते हैं जिनके बारे में आपको ध्यान रखना है bleaching powder CA O, CL2 bleaching powder actual में mixed salt है जो बना हुआ आथा है calcium plus 2 O, CL minus and CL minus इस CL का minus 1 हो गया इस वाले CL का plus 1 हो गया plus 1 कैसे आएगा oxygen का minus 2 plus x equal to minus 1 तो x equal to plus 1 ओके यह बात इसके according आएगा तो यह 6 structure जो है जिनमें अपनने किस according calculate क्या है जिस भी element का आपको oxidation number अगर identify करना हो और उसके एक से ज़्यादा atom present हो और वो atom कैसे हो different हो उस condition में उनके individual oxidation number different different आते है और उनको calculate with the help of structure ही कर सकते हुआ ठीक है इसलिए जो मैंने यह structure बनाए at least यह आपको दिमाग में set रखना है क्योंकि यह NCRT में दे रखे है इसी से related BR3O8 पुछाए यहाँ तो calculate करने का बहुत simple सा तरीका था BR3O8 पे कोई charge नहीं है तो यहाँ पे charge दिखाई दे रहा तो यह नहीं होगा यहाँ पे charge दिखाई दे रहा तो यह नहीं होगा यहाँ पे charge दिखाई दे रहा तो यह नहीं होगा answer अपने आप क्या बन गया और इसका structure में आगे बनाए है यह होता है दिख लिजगा तो फूर्थ नंबर का अंसर हो गया थड़ चलिए आगे उशन पुछा हुआ है which of the following process does not involve oxidation of iron बोला है निमल लिखित परकरम में से किसमें iron का oxy current नहीं होता है सुनिएगा इसमें बोला है iron का oxidation किसमें possible नहीं है oxidation क्या होता है पहले वो देखते है loss of electron loss of electron का मतलब oxidation number increase होना reduction बोला जाता है gain of electron gain of electron का मतलब oxidation number decrease होना बस ये दो definition दियान रखना है oxidation number increase oxidation oxidation number decrease reduction बस ये दो point आप दियान रखें अगर redox reaction उसे बोला जाता है जिसमें oxidation भी होता है और reduction भी होता है अगर reduction और oxidation दोनों हो रहा है इसका मतलब oxidation number increase होगा as well as oxidation number decrease भी होगा अगर oxidation number increase भी हो रहा है oxidation number decrease भी हो रहा है इसका मतलब redox है oxidation क्या होता है समझ में आ गया reduction and redox चलिए एक एक करके बाद करते है बाप से iron द्वारा उच ताप पर hydrogen का निकलना liberation of the H2 from steam by iron at high temperature high temperature पे अगर reaction कर वही जाए iron की steam के साथ तो बनता है Fe3O4 plus H2 oxidation number लिखते जाएगा 0 plus 8 by 3 oxidation है यह तो rusting of iron rusting of iron में जो है वो Fe2O3 dot XH2 बनता है electrochemical process है oxidation होता है जिसमें iron का 0 से plus 3 में आ गया decoloration of blue copper sulfate solution by iron CuSO4 के अगर Fe3O4 के साथ reaction कर वाते हैं तो CuSO4 का blue color copper 2 plus की वज़े से अगर solution में copper 2 plus ही ना रहे इसका मतलब Cu बन जाए तो इसका reduction हुआ तो इसका oxidation होगा 0 से plus 2 में आ गया last बोल रहा है कि formation of FeCO 5 Fe plus 5 times Co यह बनेगा FeCO whole 5 Co carbonil compound है अगर neutral है तो यहाँ पे भी oxidation number 0 और यहाँ पे भी 0 क्यों carbonil का oxidation number होता है 0 तो Fe का अगर आप X consider करेंगे तो 5 into 0 equal to 0 तो X equal to किसके बराबर आ जाएगा 0 तो इसका मतलब किसमे iron का oxidation involved नहीं हुआ है 4 वाले process में iron का oxidation involved नहीं हुआ है ओके Next Question number 6 Which of the following reaction are disproportionation reaction कौन सी असमानुपातन अभी करिया है NEET 2019 पहला question अपने बात हुई Redox reaction क्या होता है अभी मैंने last question में discuss किया कि oxidation क्या होता है reduction क्या होता है और redox क्या होता है अब बात करते है types of redox उसमें सबसे important disproportionation और समानुपातन अभी करिया है तीन types of redox में First redox है Combination redox Combination आपने 9th class में Simple सा पढ़ रखा है दो element combine होके A compound का formation करते है यह redox है Carbon का oxidation हुआ Oxygen का reduction Decomposition redox Decomposition में क्या होता है A compound होता है Break होता है KCL O3 Break हुआ KCL प्लस O2 में ठीक है CL का oxidation number Plus 5, minus 2 इधर minus 1, 0 एक ही compound ठीक है Decompose हो गया Third number होता है Displacement Redox अभी इसका पीछे मैंने Example भी लिखा हुआ था Copper Sulfate प्लस यह वाला और fourth number होता है Disproportionation Disproportionation का मतलब होता है Oxidation and reduction Of same element अगर same element का ही Oxidation हो जाए और same element का ही क्या हो जाए Reduction हो जाए इसका क्या मतलब हुआ एक ही element का Oxidation number भी Increase हो और उसी element का Oxidation number Decrease भी होता है तो उसे क्या बोला जाता है उसे बोला जाता है Disproportionation redox Important है काफी मेरी बात समझ में आगी Disproportionation redox उसको बोला जाएगा चलिए और इसका बोला Overall Oxidation number ही तो चेक करना है दो खेल पूरा Oxidation number का चल रहा भी तक Six number question तक आगए सारे Oxidation number के एकोडिंगी बात कर रहे Copper plus one Plus one जो species दिख रहा है Plus two zero Plus one से plus two increase Plus one से zero decrease इसका मनलब यह तो आएगा ही आएगा यह आना चीए सही तो एक होता आप वैसे चेक नहीं करते तो भी चलता ठीक है अब आज सी चेक कर लीजेगा MN of four minus plus six है यह MN यहाँ पे plus seven है plus four है plus six है plus seven increase decrease इसका मनलब बी बी आएगा B आएगा इसका मनलब अभी यह दो तो गए अगला KMN of four oxidation number highest से बने एक बात दियान रखना जिस भी element का oxidation number या तो highest हो या फिर lowest हो वो कभी भी disproportionation redox reactions हो नहीं करेगा उसका reason highest है तो और उपर तो जाने से रह और lowest है तो और नीचे आने से रह इसका मनलब अगर किसी element का oxidation number किसी atom का oxidation number highest या फिर lowest हो वो कभी भी disproportionation सो नहीं करेगा यहाँ पे देखीगा प्लस 7 है प्लस 2 है यहाँ पे आगया प्लस 4 यह disproportionation का उल्टा नहीं दिख रहा है क्या प्लस 4 वाला प्लस 2 में जाता तो decrease होता प्लस 4 वाला प्लस 7 में जाता तो increase यह कम proportionation redox है disproportionation नहीं ठीक है तो इसका मनलब कौन सा answer हो गया A and B 3rd is the correct answer ओके चले आगे next problem number 7 अब यह कह रहा है hot concentrated sulfuric acid is a moderately strong oxidizing agent which of the following reaction does not show oxidizing behavior गरम सांद्र sulfuric अमल एक मद्यम परबल ऑक्सिकारक है निम्न में से कौन सी अभिक्रिया ऑक्सिकारण व्यवार नहीं दर साकती है कौन सी reaction जो है वो इसका oxidizing nature so नहीं करेगा question ऐसे पूछा गया है simple सी बात करता है oxidizing agent का क्या मतलब होता है other का करेगा oxidation element का oxidation number decrease हो रहा है इसका वह वो oxidizing agent है reducing agent इसका उल्टा याद रख लो self other का करेगा reduction और self का करेगा oxidation अगर self का oxidation करता है तो oxidation number बढ़ेगा बस इदिया नहीं रहा है oxidizing agent वो होगा जिसका oxidation number decrease हो और reducing agent वो होगा जिसका oxidation number increase हो ठेक है check किजिएगा H2SO4 का oxidizing agent की तरफ treat करवाना है तो इसका मलब oxidation number decrease होना चीए, यह कहाँ पे decrease नहीं हुआ plus 6 था, plus 4 में आ गया decrease हो गया यहाँ पे plus 6 में था, plus 4 में आ गया decrease हो गया, plus 6 में था plus 6 का plus 6 में रह गया इसका मलब यहाँ decrease नहीं हुआ तो इसवाली reaction में जो है वो यह as a oxidizing agent की तरफ act नहीं करेगा यहाँ पे plus 6 में था, यहाँ पे plus 4 में आ गया decrease होगे सही है, sulfate में sulfur का oxidation number plus 6 होता है ठीक है, sulfate में, H2SO4 में sulfate ही तो है x plus 4 into minus 2 equal to minus 2, x equal to plus 6, okay sulfate में plus 6 है, मैंने direct पिका कोशन समझ में आ गया, keyword समझ में आ गया, ठीक है चलिए कोशन number 8 निम लिकित में से कौन सा कतन सकती है जब SO2 को अमलिय K2CR2O7 के विलियन में से पास किया जाता है which one of the following statement is correct when SO2 is passed through acidified K2CR2O7 solution, दिखेगा simple सा elementary सा कोशन है test of oxidizing agent and reducing agent है अगर oxidizing agent का test करना है सुनना बात को रख से बहुत केलियर सी बात बोल देता हूँ जिस टाइप से 2 acid आपस में react नहीं करता है similar way में 2 base अगर एक साथ react नहीं करता है एक acid एक base react करेगा similar way में एक oxidizing agent होना चीए दूसरा reducing agent होगा तब भी reaction होगी otherwise नहीं होगी एक oxidizing agent हो दूसरा reducing agent हो तब भी reaction possible है otherwise possible नहीं है एक oxidizing agent होना चीए reducing agent होना चीए reducing agent का मतलब दूसरों का reduction करेगा खुद का oxidation करेगा oxidizing agent के साथ आप एक काम किज़ेगा KI add कर दिज़ेगा oxidizing agent है तो इसका oxidation करेगा KI से I2 release करेगा अगर I2 release कर दिया है तो I2 जो होगा वो hypo solution के साथ reaction करेगा ठीक है और क्या बना सकता है या फिर आपने जो I2 release हुआ है जो I2 release हुआ है I2 आपको पता है starch के साथ blue color का complex बनाता है अगर कोई oxidizing agent है या नहीं है आपको यह identify करना है तो उसमें KI का solution add कर दिज़ेगा acidify KI ठीक है अगर सामने वाला oxidizing agent होगा तो KI का oxidation करेगा I2 में convert करेगा I2 जो होगा वो starch के साथ blue color का complex बना लेगा इसका मलब last में blue color आ गया इसका मलब वो oxidizing agent है अगर नहीं आया इसका मलब I2 release नहीं हुई अगर I2 release नहीं हुआ तो इसका मलब KI का oxidation नहीं हुआ अगर KI का oxidation नहीं हुआ तो फिर सामने वाला oxidizing agent नहीं है अगर oxidizing agent है तो फिर KI के साथ reaction करवाने पर starch के साथ वो blue color देगा ये confirm बात है similar way में आपने बूला reducing agent का test करवाने है अगर कोई reducing agent है तो सामने oxidizing agent चाहिएंगे acid medium ले लिजेगा acid medium में ये इसको reduce करेगा reduce करेगा तो CR 3 plus बनाएगा CR 3 plus का color कैसा होता है green color होता है ये अगर आपने के में नो 4 लिया होता है के में नो 4 परपल कलर का होता है ये orange color का होता है के टू सी आ टू सेवन acidic medium लिया होता है तो ये MN 2 plus में convert हो जाता है colorless होता है ये लिजे ठीक है अब वापस आते है अपन question पे ये इनके test होगे अगर कोई reducing agent है तो सामने oxidizing agent चीएंगे मैंने के टू सी आ टू सेवन के में नो 4 ले लिया acidic medium में के टू सी आ टू सेवन acidic medium है CR3 plus बनाएगा जो green color का होता है के में नो 4 purple color का होता है लेकिन ये reduce होता है acidic medium में तो MN 2 plus बनाता है अगर ये MN 2 plus बनाता है उस condition में ये colorless बनता है ओके है अब बात करते है SO2 में sulfur का oxidation number plus 4 है अगर किसी भी element का oxidation number अगर maximum हो it means वो oxidizing agent होगा only 4 minimum हो तो only 4 reducing agent होगा अगर in between हो तो oxidizing agent as well as reducing agent दोन हो ओके K2, CR2, O7 का oxidation number plus 6 है इसका महला है ये तो 100% oxidizing agent है ये reducing agent हो सकता है अगर ये reducing agent है तो ये reaction होगी तो CR3 plus बनेगा CR3 plus का color green होता है तो सिदा सचे कर लो SO2 is reduced SO2 is oxidized ये गलत है oxidized हो जाना चीए solution decolorize नहीं होगा CR3 plus बनेगा CR3 plus बनेगा तो green color आएगा third option is the correct ठीक है third option correct हो जाए रहा ये test है oxidizing agent और reducing agent के इनको आपको ध्यान रखने NCRT में ही दे रखे question number 9 वापस उसी concept पे बात हो गई है जो मैंने बूला था एक oxidizing agent होगा एक reducing agent होगा तब ही reaction possible है otherwise possible नहीं है ठीक है role of hydrogen peroxide in the above reaction respectively hydrogen peroxide का क्या कारी है पहले second वाली reaction देख लेते हैं यह redox reaction है इसने का है तो इसका मलए एक oxidizing agent एक reducing agent तो हो गई होगा confirm है silver का oxidation number plus 1 से 0 खुद का reduction इसका मलए oxidizing agent यह अगर oxidizing agent है तो यह क्या होगा reducing agent second वाली में reducing agent है ठीक है reducing agent दूसरों का reduction करता है खुद का oxidation खुद का oxidation कर रहा है दूसरों का reduction कर रहा है plus 1 से plus 0 तो दूसरे वाले में तो reducing है यह बात confirm होगी पहले वाले में देख लेते हैं अब सामने दो oxygen आई हुई है अमेरे कोई यह पता नहीं कि कौन सा oxygen कहां सा है अपने एक simple सी बात कर लेते हैं इसमें oxidation नमबर कितना है minus 1 यहाँ पे minus 2 यहाँ पे 0 ठीक है इतनी बात तो समझ मा रही है यह किसमें है 0 में तो 0 वाला 0 में तो नहीं गया होगा तो फिर तो ना तो oxidizing agent होगा ना reducing agent होगा इसका मालब यह किसमें गया है minus 2 में minus 2 में गया है इसका मालब oxidation number decrease हुआ है अगर oxidation number decrease हुआ है इसका मतलब यह oxidizing agent है अगर यह oxidizing agent है तो यह क्या बन गया reducing agent इसका मतलब दोनों reaction में H2O2 reducing agent है इसमें किसी को दिक्कत नहीं, दिक्कत यहाँ पे, ओजोन को किसमें convert माने, मैंने का ओजोन 0 से 0 में convert मान लिया ना अगर आपने, तो oxidation number change नहीं हुआ, अगर oxidation number change नहीं हुआ, तो ओजोन के respect में वो न तो oxidizing agent है और reducing agent है, जबकि आप कहे रहो reaction redox है, तो एक oxidizing agent होगा, दूसरा reducing agent हो गई होगा, तो इसमें convert नहीं हो सकता है, यह convert हुआ है H2O में, 0 से minus 2, इसमें oxidizing agent, यह oxidizing agent बन गया, तो सामने वाला अपना reducing agent बन गया, उसको check करने की ज़रूरत नहीं है, need 2000 rating का उशन balancing का है, दिखिएगा, balancing में आपको एक बहुत simple सा तरीका बता देता हूँ, या तो balancing पूछेगा acidic medium है, या balancing पूछेगा basic medium, या फिन neutral medium, मैं तीनों के एक एक example बताता हूँ, यह acidic medium का है जिसे, ठीके पहले एक neutral medium का, एक basic का और थर्ड नंबर पर ऐसे डिकाता है, क्या तरीका रहता है देखना, यह ostwald process की reaction है, neutral medium में है, जो word ध्यान रखने हैं, वो मैं बोल देता हूँ, बस क्या काम के word ध्यान रखने हैं, सबसे पहले oxidation नंबर लिख ली दिएगा, आपने का minus 3, इसका 0, इसका plus 2, उसके बाद minus 2, ammonia में nitrogen है, कितने का change हुआ, वो देख ले, change कितने का हुआ, 5 का, इसके लिए change कितने का हुआ, 2 का, लेकिन कितने oxygen है, per molecule change चेक करना है, change जब चेक करने जाओ आप, यह जो change चेक करना है, it is the per molecule, उस molecule में जो जो atom है, उन सब के oxidation number का change पता करना है, सर आपने hydrogen का तो पता नहीं किया, hydrogen पहले भी plus 1 में था, अभी भी plus 1 में, इसलिए पता नहीं किया है, nitrogen का एक ही atom था, इसलिए एक atom के corresponding check किया है, अगर दो atom होते तो multiply by 2 और कर जेता, oxygen के दो atom थे तो एक atom के लिए change दो का है, तो दो atom के लिए कितने का गया, 4 का, यह change check कर ले, जैसे ही यह change आजाता है, उसके बाद जो है, वह आप एक काम कीजिएगा, cross multiply करके लगा दीजिएगा, इसके लिए change 4 का है, तो 4 इदर लिखते हैं, अब बस atom पाउंड करके लिखना है, 4, hydrogen की कितने है, 12, यह लिजिएगा, random भी check करना है, oxygen को check कर लिजिएगा, 4 plus 6, 10, इदर भी हो गया, 5 का double, 10, यह तो medium हो गया, कौन सा, neutral, acidic medium में बात करते हैं, फिर एक basic medium के example पर आता हूँ, oxidation number plus 5, oscillate का, oxidation number carbon का जो आएगा, वो आएगा, 2x plus 4 into minus 2, equal to minus 2, तो 2x equal to plus 6, तो x equal to plus 3, mn का plus 2, इदर plus 4, change check किजिएगा, mn का एक एक एटम है, तो कित्ते का change आगा है, sorry, plus 7 का है, यह oxidation number, तो यह change आगया, 5 का, जब यह change check करने जाओगे, तो एक का, लेकिन कितने कार्बन के एटम है, 2 multiply by 2, cross multiply कर दीजिएगा, यह 5 इदर आएगा, तो 2 इदर आएगा, तो mn of 4 का multiply by 2 है, यह गया, यह गया, oxalate का 5 आएगा, oxalate का 5 आएगा, तो इसका मलें यही बज़ गया, तो सिधा answer यह हो क्या, ठीक है, अब आगे check कर लेते, 2 mn तो यहाँ पर 2 आएगा, 10 carbon होगे, 10 carbon होगे, acidic medium में इतना करने के बाद, आपको charge balance करना है, charge कितना हो गया, plus का 4, और इदर हो गया, minus का 12, इदर minus का 12 charge है, इदर plus का 4 है, तो इदर 16 h plus add कर दू क्या, तो इदर भी plus का 4 charge आजाएगा, तो 16 h plus इदर add हो जाएगा, अगर 16 h plus आया, तो इदर 8 h 2 हो आजाएगा, यह तो 16 h plus, यह acidic medium हो गया, अच्छा, basic medium का एक example देख लेते हैं, यह लिजिएगा, basic medium, oxidation number 0 plus 5 plus 2 minus 3, कित्य का change 2 का, कित्य का change 8 का, cross multiply करने से पहले, अगर simplify हो रहा है, तो simplify कर दीजिएगा, इदर 4 लिख देता हो, इदर 1 लिख देता हो, इदर 4 आजाएगा, इदर nitrogen कितना आएगा, एक, अब charge balance कर लिजिएगा, एक काम किजिएगा, यहाँ पे ammonium आएएगा, ammonium लिख लिख लिजिएगा, इदर charge हो गया कितने का, plus का 9, अगर plus का 9 लिखना है, तो इसका महले, इदर 10 OH माइनस करना पड़ेगा, तभी इदर overall minus 1 बचेगा, अब 10 OH माइनस आगिया, तो oxygen आपको काउंट कर लिजिएगा, उधर 10 है, इदर 7 है, तो 7H2, अपना देख लिजिएगा, 14H plus काउंट हो रहे हैं, 14H काउंट हो रहे हैं, 4 and 10, acidic medium में, यह लिखने के बाद, charge balance by H+, basic medium में, charge balance by OH-, बस इतना साथ यहां रखना है, acidic medium में, charge balance by H+, basic medium में, charge balance by OH-, काउंट हो जाएगा, तीनों example समझ में आगे, आईए, AIPMT 2014, means need 2014 का खोशन है, the reaction of aqueous K-MNO4, with H2O2 in acidic condition gives, एक बाद सुनिएगा, K2CR2O7 oxidizing agent होता है, only in acidic medium, और खुद किस में convert होता है, CR3 plus green color का compound है, और K2CR2O7 जो होता है, वो orange color का होता है, KMNO4, acidic basic और neutral, तीनों medium में जो होता है, वो oxidizing agent की तरह act करता है, purple color का compound होता है, acidic medium में, MN2 plus बनाएगा, colorless है, slightly basic अगर होता है, या फिर neutral medium होता है, तो उस condition में MNO2 बनाएगा, ठीक है, dark violet या black color का compound होता है, और यह अगर strong basic होता है, उस condition में, यह बनाएगा क्या, MNO4, 2 minus green color का compound होता है, plus 6 का, acidic condition में, KMNO4 खुद्टों convert होगा, MN2 plus में, MN2 plus में, MN2 plus में, यह लो, अगर यह oxidizing agent है, तो H2 O2 का करेगा oxidation, इसका oxidation number है minus 1, और इसका oxidation करके convert कर देगा, किस के अंदर, O2 के अंदर, किस के अंदर convert कर देगा, O2 के अंदर, ठीक है, तो इसका में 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 MN2 plus तो बनेगा, यह बनेगा, साथ में क्या बनेगा, O2 बनेगा, नर्की ozone, second is the correct answer, question number 12, NEET 2022 में, इन दी neutral और friendly alkaline medium, वापस आ गया, slightly basic हो या neutral medium हो, KMN4 oxidized iodide into iodate, iodide को convert करेगा, IO3 माइनस में, और खुद convert होगा, अभी मैंने बूला है, कि खुद convert होगा, MnO2 में, तो प्लस 7 से प्लस 4 में आ गया, the change in oxidation state of manganese, in this reaction is from, 7 to plus 4, 4th is the correct answer, ये लो, बहुत elementary से question कुछे वे, question number 13, simple सा मूल कंसे प्लागाना आपको, an aqueous of AgNO3, is added to 100 ml of 0.01 M, solution of dichloro tetra aqua chromium 3 chloride, the number of moles of AgCl precipitate would be, 0.01 molar dichloro tetra aqua chromium 3 chloride के 100 ml, में AGNO3 की अधिक्त मात्रा मिलाई गई, AgCl के अवक्षेपित होने वाले मूलों की संख्या बताईए, दिखेगा, ये मूलर वर्ड है, capital M, capital M को अगर इस volume से multiply कर दिया जाए, तो last session में अपने number of moles के जो चार formula पड़े थे, उसमें एक formula ये भी था, 10 raised to the power minus 3, या फिर 0.001 mole, ये किसका मूल है, Dichloro Tetra Equa Chromium 3, Chromium 3 है, Dichloro Tetra Equa रखना है, Chromium 3 है, तो इसका oxidation number plus 3 है, hydrogen का 0, sorry, H2O का 0 होता है, chlorine का oxidation number minus 1 होता है, तो इसके उपर plus 1 आएगा, ये chlorine बार रहेगा, 0.001 mole के according, 0.001 mole के according, counter CL का भी तो mole 0.001 होगा, अगर इसमें Xs AGNO3 मिला है, तो AGCL बनेगा, कितना AGCL बनेगा, जितना counter-reign ही होगा, कितना है, 0.001 mole, yellow, क्योंग ये तो Xs में है, reaction को limit कोन कर रहा है, ये वाला counter-reign कर रहा है, इसका कितना mole है, 0.00, अगर बाइचांस मानलोग formula ऐसा बन जाता, यहाँ पे CL2 आ जाता, अगर यहाँ पे CL2 आता, तो यहाँ पे chlorine के कितने आएन हो जाते है, 2 chlorine का double होता, तो 0.002 हो जाता, इसके 0.001 mole में, तो सामने भी कितना बन जाता, 0.002 mole बन जाता, ओके, तो इसका आंसर हो जाएगा, 3rd is the correct answer, नीट 2015 का question है, assuming complete ionization, 7 mole of which of the following compound will require the least amount of ACID 5 KMNO4 for complete oxidation, यह बोला है, इनके पून आइनी करण को मानते हुए, कौन से योगी के पून आक्सी करण में, सबसे कम मात्रा में, अम लिए KMNO4 की आवशकता होगी, एक number of equivalence का formula है, एक तो होता है, mass upon equivalent mass, first, second number formula होता है, normality into volume in liter, normality को आपन लिखते है, molarity into n factor into volume in liter, molarity into volume हो जाता है, number of mole, तो यह हो गया, mole into n factor, किसी भी chemical reaction में, number of equivalence जो होता है, all species, are same, किसी भी chemical reaction में, all species के, यह equivalence क्या रहता है, same रहता है, यह एक concept है, ठीक है, equivalent same करने, जिस टाइप का data दे रखा होगा, उसके according कर लेंगे, यहाँ पर data दे रखा है, इनके complete ionization consider करना, same mole सबके दे रखे, इनका complete oxidation करवाना है, तो इसका मलब concept ही यह बनेगा, concept ही यह बनेगा, equivalence of K-M-O-4, K-M-O-4 oxidizing agent है, equal to, equivalence of reducing agent, K-M-O-4 का mole into N factor, acid medium N factor 5 होता है, change in oxidation number 7 से plus 2, इसका mole into N factor, आपनको K-M-O-4 का mole calculate करना, इन सबके mole तो same है, N factor divide by 5, जिसका N factor जादा होगा, उसके लिए K-M-O-4 के mole भी जादा consume होगे, आपनको क्या पूछ रहा है, least amount of acid 5, K-M-O-4, इसका mole least होना जादा है, क्या N factor, चेक करते हैं, पहला, ferrous sulfide, ferrous है तो ferric में convert होगा, sulfide है तो sulfate में convert होगा, N factor देखना, ferrous का plus 2 से plus 3, एक का change, sulfide का plus 2 होता है, convert हुआ sulfate में, plus 6 हो गया, तो कितने का change थरीका, plus 4 से plus 6 में, ferrous oxalate, ferrous convert होगा, ferric में oxalate convert होगा, CO2 में N factor की बात करोगे, तो ferrous का ferric, oxalate में एक का change, लेकिन कारबंद 2 है, तो मैंने कहा था न, N factor change in oxidation number, per molecule होता है, अगला ferrous nitrite, ferrous से convert होगा, ferric में, nitrite का convert होगा, nitrate में, N factor, ferrous से ferric 1, nitrite plus 3 से plus 5, 2 का change, लेकिन 2 है, तो overall change 5 का, ferrous sulfate, ferrous convert होगा, ferric में, sulfate तो वैसे भी, I-S oxidation number में, plus 2 से plus 3, 1 का change है, तो इसका मेंना, N factor किसके बराबर आ गया, 1 के equal आ गया, अब check किजिएगा, जिसका N factor कम होगा, उसके लिए least amount चीएगा, किसका, कि ये मेंना 4 का, तो check कर लिजिएगा, N factor minimum किसके लिए आ रहा है, N factor minimum आ रहा है, FESO4 के लिए, ये हो गया, ओके, ये 14 question जो थे, वो थे किस से related, sorry, redox reaction से related, अब अपनी या से atomic structure, इसका second part स्टार्ट कर रहा है, 21 question इससे related देखने बाले है, आईए, 1 के करके इनको चर्चा करते है, सबसे पहला question दे रखा है, the number of proton, neutron and electron in lutresium, 71, 175, simple सी बात है, किसी भी element को जो represent किया जाता है, X, Z, A से represent किया जाता है, X element है, Z जो होता है, वो इसका atomic number होता है, यह इसका atomic number है, यह हमिशा किसके equal होगा, proton के equal होगा, यह electron के भी equal होगा, in neutral case, A जो होता है, वो mass number के equal होता है, यह लीजिए, mass number जो होता है, number of nucleons means number of neutron plus proton के equal होता है, proton की जगह पर अगर मैं z लिख देता हूँ तो number of neutron का formula आ गया a-z यहाँ से मैं दिखेगा तीनों calculation बोल देता हूँ proton हमेशा किसके equal होगा? z के neutron किसके equal होगा? a-z के electron होता है proton minus charge के equal अगर charge 0 है तो electron और proton same हो जाएगा जब charge 0 है तो electron और proton क्या हो जाएगा? same हो जाएगा और जब charge होगा जैसे मान लिजिएगा यह है f9-19-1 है तो electron जो होगा वो proton होगया 9 minus charge है minus 1 minus minus होगया plus 1 तो electron का number किसके equal होगया? 10 के equal होगया तो यह तीन formula आपको ध्यान रखने यह representation of element होगया ठीक है बद? 71 होगा, 7171 यह रहा option यह answer आगया 3 neutron चाहिए तो 175 minus 71 it is equal to 104 ठीक है? question number 16 ने 2014 का question है beryllium 2 plus is iso electronic with which of the following? atomic number आपको याद रखना होता है जब अपन periodic table पढ़ते है तो atomic number आपन सबके याद रखते है beryllium का atomic number 4 है तो इसका मतलए इसमें proton 4 है तो number of electron किसके बराबर होगा? proton minus charge इसका मतलए 2 के बराबर तो electron अगर 2 है तो iso electronic का मतलब यह है कि जिसमें number of electron same दिखेगा सबसे important iso electronic है तो इसी के बारे में ध्यान रखे अगर proton का number same है iso top है ठीक है? समस्तानिक है neutron का number अगर से हमें isotone है अगर mass number से में iso bar या sum भारिक बोला जाता है electron का number से हमें तो iso electronic है इसमें देखते हैं इसमें electron 1 minus 1 equal to 0 3 minus plus का 1 it is equal to 2 इसका मतलब आंसर कुन सा होगा है? lithium is the iso electronic with beryllium 2 plus from the following pair of ions which one is not iso electronic pair कौन सा iso electronic sum electronic युगमन नहीं है na plus में होते है 11 minus 1 10 इसमें होगे है 12 minus plus 2 10 दोनों 10 है iso electronic है इस पे आते है mn का 25 minus plus 2 equal to 23 26 minus plus का 3 equal to 23 अब इसमें तो 24 हो गया और mn में 23 यह iso electronic pair नहीं है ओके next question number 18 18 जो है वो electromagnetic wave से related है electromagnetic wave में जो है electric field and magnetic field एक दूसरे के perpendicular होते है and it is the direction of propagation के भी क्या होते है perpendicular तीनों एक दूसरे के perpendicular है electric field, magnetic field and direction of propagation electromagnetic wave जो होता है उनको transmit होने के लिए किसी भी medium की requirement नहीं होती है इसका मदलब वो किसमें travel कर सकते है vacuum में भी travel कर सकते है और उनकी speed होती है 3 into 10 days to the power 8 meter per second means velocity of light से movement करते है frequency और wavelength में relation यह electromagnetic wave के लिए c is equal to new into lambda यह important formula है ठीक है, आपको बोला है speed of the light दे रखी है nanometer per second में which value is closest to the wavelength in nanometer of a quantum of the light with frequency of 6 into 10 days to the power 15 second inverse यह बोला है इतनी आवरती का photon है उसकी तरंग दे दे रहे nanometer में तो c की value यह लिख दिया photon की frequency दे रखी है यह lambda meter में आ जाएगा nanometer में convert करना है 10 HD power minus 9 meter यह nanometer 50 nanometer first is the correct answer तो electromagnetic wave के लिए c equal to new lambda यह formula याद रखे electromagnetic wave होती क्या है कि electromagnetic wave में electric field, magnetic field and direction of propagation तीनों एक दूसरे के perpendicular है किसी भी medium की requirement नहीं है इसका मतलब vacuum में travel कर सकते है और speed of light से क्या करते है movement करते है c equal to क्या होगा new into lambda यह ध्यान रखना है electromagnetic wave कौन कौन से होती है यह भी ध्यान रखे cosmic rays x rays cosmic के बाद में gamma cosmic के बाद में gamma gamma के बाद में x rays x rays के बाद में ultraviolet उसके बाद visible उसके बाद infrared उसके बाद micro उसके बाद radio आप जब ऐसे जाते हूँ तो wavelength बढ़ता है frequency कम होती है frequency कम होगी तो इनकी energy content भी कम होगा max plan की quantum theory केती है e is equal to क्या होता है h new होता है okay atomic structure पीछे सदा ठीक है the 2021 का खुशा नहीं a particular state of all India radio new Delhi broadcast on a frequency of 1368 kilohertz the wavelength of the electromagnetic radiation emitted by the transmitter is all India radio नहीं दिली का एक station जो है वो इतने kilohertz की आवर्ती पर प्रसारण करता है तो उस्षरजित विदू चुम्ब की विक्रम की तरंग देर देरे मिटर में कितना होगा ये वोशन पुशा गया simple सा तरीका c is equal to new lambda अभी जो formula बूला है 3 into 10 HD power 8 1368 kilohertz है ये लिजेगा into lambda इस question में काफी calculation आया है अगर आप इसे solve करते हैं तो ये आएगा 219.28 के आसपास आएगा 2.8 को अगर round off करेंगे तो ये आएगा फिर ओके next 45 nanometer के तरंग देर देरे के परकास के लिए उड़ जा का मान जूल में निकालो calculate the energy in joule corresponding to light of a wavelength of 40 45 nanometer ठीक है अभी मैंने बुलाया max plan की ये मूलता है कि किसी भी black body से radiation का जो radiation जो emit होता है वो discontinuous manner में होता न की continuous manner में it means energy जो होता है black body वो एक छोटे-छोटे packet के format में release करता है उन छोटे packet को जो है वो quanta बोला जाता है और in case of light उस quanta को क्या बोला जाता है photon बोला जाता है एक photon की जो energy होती है वो h new के बराबर होता है या new के directly proportional to होता है max plan की quantum theory अपन को पता है कि photon के लिए means electromagnetic wave के लिए new जो होता है वो c by lambda के बराबर होता है 1, 2 का 4, 00 upon lambda अगर आपने lambda अगर इस्टों में लिखा है तो energy किसमें आएगा electron volt में तो energy का formula हो गया 1, 2 का 4, 00 upon lambda जो आएगा वो किसमें आना चीए अगर इस्टों में आना चीए formula समझ में आ गया 1, 2 का 4, 00 upon lambda इस्टों में तो energy electron volt सर जूल में पूछेगा तो convert कर लिए 1 electron volt किसके equal होता है 1.6 into 10 is the power minus 19 joule अभी देखो roughly idea लगाना है आपको 1, 2 का 4, 00 upon 450 angstrom nanometer को angstrom में convert करना है ना nanometer को angstrom में convert करना है आगे 1, 0 लगा दो 1, 0 से 1, 0 गया almost 30 electron volt आएगा सर उपर 135 होता तब आता बिल्कुल सही बात है तो 3 means 30 electron volt से कम है joule में चाहिए तो 1.6 into 10 is the power minus 19 joule इस से कम आएगा बिल्कुल 4.8 into 10 is the power minus 18 joule से कम आएगा 10 is the power minus 18 में एक ही option दे रखा है 4.8 से कम आना चाहिए ताब बिल्कुल सही है 4.4 ही आया है ओके मेक्स प्लाइंग की quantum theory से related यह था NEET 2022 का होशन है वेन electromagnetic radiation of wavelength electromagnetic radiation है इसका हमला C बराबन नू लेम्डा लगा सकते हो E equal to HC by लेम्डा लगा सकते हो 300 nanometer falls on the surface of a metal electrons are emitted with the kinetic energy of 1.68 into 10 is the power 5 joule per mole what is the minimum energy needed to remove an electron from the metal ठीक है हो जायेगा होशन मैं यहाँ पे एक means photoelectric effect है एक तरीके से यह जो आपने बूला न कि इसका multiply कर देना चाहिए अगर पर mole के लिए चाहिए न अगर आपको जब भी बूला जाए पर mole तो पर mole के लिए जो है वो आप multiply कर देना चाहिए 96.5 किलो जूल से किसे multiply कर दे 96.5 किलो जूल से अगर electron volt को पर mole में convert कर दा है 300 nanometer का तो energy of incident photon जो होगा 12 का 400 upon lambda lambda यह लिजे यह होगा 4.1 electron volt आपने का नहीं सर्ग पर mole चाहिए यह किलो जूल में आगया almost almost यह जो होगा अगर 400 किलो जूल हो जाएगा almost बूल लो yellow sorry joule यह आएगा 10 days to the power 5 joule इतने का आपने गिराया तो आपको पता है incident energy of photon it is equal to यह दो काम करती है एक तो work function plus kinetic energy of the electron electron की kinetic energy 1.6 है तो 4 into 10 days to the power 5 work function minimum energy होती है जो electron को remove करने के लिए काम में आती है kinetic energy कित्ता दे रखा है 1.68 into 10 days to the power 5 तो कितना आजाएगा 2.32 into 10 days to the power 5 चूल पर बूल 2.32 into 10 days to the power 5 10 days to the power 5 10 days to the power 5 यह की option है यह अब आप यहाँ पे multiply नहीं करें यहाँ time waste करना है आपको roughly idea कि almost almost अंडेड आने वाला है आपको यह roughly idea है ठीक है तो उस condition में आप जो है इसे roughly idea से solve कर ले photoelectric effect में एक equation काम में लेनी है energy of incident photon it is equal to work function plus kinetic energy जो photon गिराया जाएगा वो दो ही तो काम करेगा एक तो electron को बाहर निकालेगा अगर energy बजगी तो electron उस energy से दोड़ेगा चलिए question number 22 NEET 2022 का question bore atomic model आ गया है bore atomic model में आपको 3 point ध्यान रखने है basically first number radius जो होता है वो होता है 0.529 N square by Z angstrom first second number velocity of the electron 2.186 into 10 raise to the power 6 Z by N meter per second and third number energy जो होता है वो minus का 13.6 Z square upon N square electron volt per atom ठीक है यह 3 formula आपको ध्यान रखना है total energy जो होता है वो kinetic energy के बराबर होता है बढ़ साइन में opposite होता है और potential energy का आदा होता है यह कि ध्यान रखना है ठीक है बस इन point से अपना काम हो जाएगा if the radius of second bore orbit of HE plus ion 105.8 picometer then what is the radius of third bore orbit यह के रहा है कि HE plus ion के लिए जो है वो दूसरी bore कख्षा की तिर्दिया इतनी है तो तीसरी bore कख्षा की तिर्दिया LI2 plus में कितना होगा यह अपन से बोशन कुछा है first of thing bore atomic model जो होता है वो एक electron species के लिए जो है वो applicable है अगर एक electron species के लिए अगर applicable है तो यहाँ पर बात करें तो radius directly proportional to हो गया N square by Z तो 105.8 divided by R helium का second bore orbit 2 chi square upon Z 2 होता है 3 chi square upon 105.8 divided by R equal to 2 by 3 R equal to 3 by 2 into 105.8 unit है picometer तो यह हो 1.5 का multiply कर दो तो almost 150 आजाएगा 150 आजाएगा तो yellow 150 यह भी 150 but unit के आएगी picometer इसका मिला answer क्या हो जाएगा fourth answer क्या हो जाएगा fourth हो जाएगा okay बात आगे बात करें question number 23 इसी से related है यह कह रहा है यह equation दे रखी है certain conclusion are written which of them is not correct इस equation से energy का ही formula है यह जो मैंने लिखा था पीछे इसी वाले energy को अगर आप joule में convert करेंगे तो minus का 2.178 into 10 HD power minus 18 joule आजाएगा okay है यह कह रहा है कि इस equation पर आदरी कुछ निसकर्स लिखे वे इन में से कौन सा साई नहीं है equation can be used to calculate the change in energy when the electron changes orbit बिल्कुल सही है अगर electron अपना orbit change करता है जिसे माल लिजेगा first से second में जाता है तो क्या इस formula का use कर सकता है बिल्कुल hydrogen के लिए यहाँ पे minus 13.6 यह minus का 3.4 तो energy gap 10.2 electron volt formula का use हो गया ठीक है पहला statement सही है second number statement क्या कह रहा है for n equal to 1 the electron has a more negative energy then it does for n equal to 6 तो देखिएगा n equal to 1 के लिए energy minus 13.6 आ रहा है तो 6 वाले में आएगा minus का 13.6 upon 36 तो इसमें negative value जाता है तो आदा statement तो अभी तक सही है which means that the electron is more loosely bounded in the smallest allowed orbit यह गलत है इसने का है कि इसका मतलब यह है कि जो सबसे छोटा अनुमत का अक्स होता है उसमें electron अधिक धिलाई से बनने होंगे बिल्कूल गलत है nucleus के जितना पास electron होगा उतना ही tightly bounded होगा not loosely bounded यह इसका मतलब अब यहाँ पे tightly bounded होना चीए था तो यह गलत दिखा हुआ आदा statement गलत हुआ है इसलिए यह incorrect statement हो गया आगे देख लिजीगा the negative sign in equation simply means that the energy of the electron bound to the nucleus is lower than it would be if the electron were at infinite distance from the nucleus यह केरा है रिनात्मक्चिन यह बताएगा कि electron nucleus से आबंध है उसकी उर्जा कम होगी उन electronों से जो nucleus से infinite distance पे force of attraction लगता है तो potential energy negative में आती है infinite distance पे जब electron होता है तो nucleus और electron के बीच में force of attraction zero हो जाता है तो कोई attraction नहीं है तो उसकी energy भी zero हो जाएगी और जब force of attraction है तो energy क्या रहेगी negative रहेगी इसका मतलब यह कहना चाहरा है कि यहाँ पे जो है वो force of attraction लग रहा है last यह statement से ही larger the value of n the larger is the orbit radius यह देखेगा n की value जादा होगी तो radius भी जादा होगी तो fourth statement correct है तो incorrect statement कौन सा हो गया second जो formula के उसी से related question है which of the following series of transition in the spectrum of hydrogen atom falls in visible reason 2019 का question है hydrogen परमाणू के spectrum में निम्न में से कौन सी संकर्मन से नहीं दरश्य चेत्रम में पढ़ती है question यह बोलागे निम्न में से कौन सी संकर्मन से नहीं दरश्य चेत्रमें पढ़ती है simple सा लिखते series कौन सी होती है चो काम के point है spectrum में वो बोलना हूँ उसके लिए n1 की value क्या हो n2 की value क्या हो reason क्या होगा lineman series सबसे पहले उसके बाद barmer series उसके बाद passion series उसके बाद bracket उसके बाद fund series 1,2,3,4,5 higher से कहीं से भी 1 में गिरे कहीं से भी 1 में गिरे lineman series कहीं से भी 2 में गिरे barmer series कहीं से भी 3 में गिरे passion series कहीं से भी 4 में गिरे bracket series कहीं से भी 5 में गिरे fund series reason इसका ultraviolet इसका visible और इन तीनों का infrared अपन से सिदा सा कोशन इसने पूछा विजिबल रिजन में कौन सा होना चीए बामर सीरीज होना चीए फूर्थ इस दा करेक्ट आंसर एक तो ये पॉइंट दिया नखना है एक ये बोलता है कि कौन सा ट्राजिशन मेक्जिमम एनर्जी का होगा कौन सा ट्राजिशन मिनिममम एनर्जी का होगा एनर्जी मेक्जिमम बोलो या फ्रिक्वेंसी मेक्जिमम बोलो एक ही बात है वेवलेंद मीनिमम बोलो एक ही बात है तो उस कंडिशन में जो ट्राजिशन हो रहा है यहां से या यह minimum होना चाहिए, यह maximum होना चाहिए, बस यह ध्यान रखे, priority इसको है, इसको priority मिलेगी, ठीक है, energy minimum चाहिए आपको, तो frequency भी minimum होगी, wavelength क्या हो गाएगा, maximum, तो उस समय जब यह transition होता है, तो यह maximum value होना चाहिए, और यहाँ पे जो है, वो maximum value से उपर, जैसे उपर वाला होना यह minimum होना चाहिए, ऐसा बोला हो, सबसे पहले यह देख लेना, energy required है या absorb है, अगर electron खुद के orbit में, अगर revolve करता है, तो ना तो वो energy release करेगा, बूर ने बूला, ना तो वो energy release करेगा, नई वो energy absorb करता है, जब electron lower energy orbit से higher energy orbit में जाता है, तो energy absorb करता है, और higher से lower में आता है, त energy release करता है, चाहिए energy absorb कर रहा हो, चाहिए energy release कर रहा हो, इन दी form of photon release करेगा, ठीक है, या photon के format में absorb करेगा, तो सबसे पहले अगर आपसे बूला गया, absorb energy maximum का है, absorb energy maximum, ऐसा बो दिया, तो इसके मिला lower से higher में जाना चाहिए, lower से higher में, तो यह तो गलत हो गया, अब जब lower से higher में जाएगा, absorb की बात कर रहा है, तो absorb के time में आपको उल्टा पढ़ना है, ठीक है, उल्टा कैसे पढ़ना है, यह minimum जो लिखावा है, यह ऐसे उल्टा हो जाएगा, ठीक है, यह वाली value minimum रखनी है, चाहिए आप इधर से देख लो, कोई फर्ग नहीं पढ़ेगा, लेगिन देखना है इधर से, यह वाली value minimum होनी चीए, तो यह absorb energy जो आएगा, वो क्या हैगा, maximum आजाएगा, उल्टा करके पढ़ ले, जब भी absorb हो ले, इनको reward कर दे, यह ऐसे हो गया, यह तो option cancel हो गया, infinite से 2, 6 से 5, और यह 2 से 1, यह minimum value है, तो यह आजाएगा, इसको अगर आप ऐसे पढ़ते, release energy maximum, तो release energy होना चीए था, तो release energy के time क्या करते, यह सारे absorb हो जाते, यह release हो जाते, ठीक है, अगला question क्या कह रहा है, डीब रोगली concept है, तो डीब रोगली concept कहता क्या है, वो समझ लेते हैं, डीब रोगली कहता है, जिस type से, light जो होता है, वो dwell nature सो करता है, उसी type से matter भी dwell nature सो करता है, particle nature और wave nature particle nature जो होता है वो momentum से represent होता है और wave nature जो होता है वो wavelength से represent होता है और particle nature जो होता है वो wavelength nature के या wave nature के inversely proportional तो lambda it is equal to h by p h upon mv h upon root 2 m e equal to h upon root 2 m q into voltage difference यह ओके अब second number point क्या ध्यान रखना है डी ब्रोगली यह कहता है जब electron nucleus के चारो और चकर लगाता है तो वो अपने साथ wave भी बनाएगा यह इस टाइब से कितनी wave बन गई एक दो ती तो बनका जब यह particle nature और wave nature दोनों show कर रहा है तो particle nature में इसना distance 2pi r travel क्या n wave बनी तो n lambda distance travel क्या यहाँ पे n जो है वो number of wave है है न मैंने तो यह माना है तो 2pi r equal to n lambda की जगा लिख दिया है h upon mv तो यह हो गया mvr equal to n h upon 2pi अब यहाँ पे n जो होता है वो number of orbit के बराबर होता है तो इसका मतलब number of wave and number of orbit जो है वो बराबर है तो इसका मतलब जब electron किसी orbit में revolve करता है तो कितनी wave बनाएगा उतनी wave बनाएगा जिस orbit में वो क्या कर रहा है revolve कर रहा है उतनी wave बनाएगा जिस orbit में वो क्या कर रहा है revolve कर रहा है second orbit में revolve कर रहा है ठीक है, आईए, यह concept, यह bore atomic model को explain कर रहा है, अपन से पुछा है, hydrogen atom में the d brogley wavelength of electron in the second bore orbit is, given that bore radius a0, hydrogen परमाणों में दित्तिय बोर कक्षा में electron की d brogley तरंग देट देरिये, क्या है, तो एक simple सा तरीका है, 2 pi r equal to n lambda, यह लगा दिया, 2 pi r divided by n हो गया, यह लोग pi पढ़ा रहे हैं तो, r की value अपनको पता है, यह first orbit में radius है, तो r it is equal to 0.529 n square by z होता था, तो r is directly proportional to n square, second orbit में radius चीए, तो first orbit में radius multiply by n का square, 4 का square, 52.9 into 2 का square हो गया, 4, n की value 2, 2 से हो गया, 2 cancel, यह आजाएगा 211.65 pico meter, यह लो, second is the correct answer, यहाँ से part start हो रहा है, quantum number का, किसका part start हो रहा है, quantum number, quantum number का जो पहला कुशन है, उसमें just आपन बात कर लेते हैं, कि what is the maximum number of the electrons that can be associated with the following set of quantum number, n equal to 3, l equal to 1 and m equal to minus 1, निम्न quantum संक्या के साथ अधिकतम कितने electron संबंदित होगे, अगर आपको principal quantum number, means आपको cell अगर define करना है, अगर आपको cell या orbit define करना है, तो एक ही quantum number चीए, m, आपको सब cell अगर define करना है, तो दो quantum number चीए, n and l, और अगर आपको एक orbital अगर represent करना है, तो तीन quantum number चीए, n, l and m, तीन quantum number चीएगी, कौन-कौन से, n, l and m, ओके, तीन quantum number चीए, तीन quantum number ही तो दे रखिए, ये लो, अगर तीन quantum number दे रहा है, तो अब सुन लो, maximum number of electron in a orbit, 2n square, सब cell में 2 into 2l plus 1, और orbital में maximum number of electron होता है, 2, इसका मला है, ये तीन quantum number मिलके, एक orbital represent कर रहा है, और एक orbital में maximum कितने electron होंगे, 2, कितने electron होंगे, 2 हो जाएंगे, ये इसका answer हो गया, ठीक है, ये बात होगी सारी, ये काम के keyword मैंने लिख दिया, next 27, what is the maximum number of orbitals that can be identified with the following quantum number, ठीक है, ये कहला, निम्द quantum संक्या के लिए अधिक्तम अभी निर्दरित कक्षोको की संक्या क्या होगी, इससे बुला है, maximum number of orbitals, सी दिसी बात है, तीन quantum number से एक ही orbital define होता है, अभी मैंने लिखाया, तो first is the correct answer, ये जोशन repeat होता है, 28, the angular momentum of electron in d orbital is equal to, simple सा तरीक है, ये होता है, orbit angular momentum, ये होता है, orbit angular momentum, ये तो आता है, boreatomic model से, जे, ये होता है, n h upon 2 pi, principle quantum number का यूज़ करना है, एक होता है, orbital angular momentum, ये calculate होता है, root l into l plus 1, h upon 2 pi, इधर मैं sub cell लिख रहा हूँ, और इधर उनके लिए l की value लिख रहा हूँ, s के लिए 0, p के लिए 1, d के लिए 2, f के लिए 3, l की value 0 से लेके, n minus 1 तक होती है, n की value जो होता है, वो होता है, कहां से, 1 से लेके, infinite, और m की value जो होता है, वो minus l से, plus l including 0, और s की value, plus half, minus half, ओके, ये value आपको ध्यान होगी, d के लिए पूछा, तो d के लिए l की value 2, अपन को चीए, इसमें, तो ये तो हो गया, क्या, इदर दिख लिए, इंग्लिश में option सही नहीं लिखे वे, ये h bar है, h bar का मलब होता है, h upon 2 pi, तो ये हो गया, root 6 h bar, second is the correct answer, सही, अब इसे calculate कर सकते हूँ, question number 29, ये लिजे, ये तो होगे, sale के number, ये बोले, नीट 2022 का उशान है, देखो, match list first with list second, choose the correct answer from the option given below, ठीके, आपको अगर कोई एक ही option अगर चेक करना होता है, एक option से वैसे बैठेगा नहीं, दो option एटलिस चेक करने बढ़ेगे, n बराबर 2, तो 2, 2 ये यहां से देखना है, ठीक है, एक answer 1 या 3 में से होगा, एक answer 1 और 3 में से होगा, इसका मतलब ये भी confirm हो गया, एक answer 1 और 3 में से, तो 1 और 3 ये 4th हो नहीं सकता है हटाओ एक answer 4th हो नहीं सकता है हटाओ अब B को check करने की ज़रूत नहीं सिदा C को check कर लो N equal to 3 N equal to 0 S के लिए होता है तो 3S हो गया ये लो C का हो गया second C का second ये रहा ये आपका answer बन गया ये exam oriented बात है N की value 2, L की value भी 1P के लिए तो ये 2P हो गया ये 3D हो गया, ये 3S हो गया और ये 2S हो गया How many electrons can fit in the orbital for which N equal to 3 and L equal to 1 इसके कक्षक मैं बोला है मुद्दा क्या है N3 और L1 जो होगा वो एक subcell को represent बोलेगा ये बोला इस subcell के एक orbital में कितना electron होगा उस orbital में कितना electron होगे, 2 अगर ये बोलता न N equal to 3, L equal to 1 से associated जितने भी orbitals होते सारे orbital उनसे associated maximum number of electron तो सबको add कर देता तो P subcell में कितना electron आजाते, 6 लेगिन इसना तो बोला है, एक orbital में कितना electron आएंगे, तो 2 आजाएगा 31 ये बोला है 4D, 5P 556P orbitals are arranged in the order of decreasing energy, the correct option is, इनकी घरती उड़ जाके करब में व्यश्थित करूँ एनरजी के दू तरीके ठीक है, एनरजी of electron या फिर सबसेल बोले दू तरीके से चेक करते है कैसी? Case number first Single electron species हो Single electron species हो Single electron species का मतलब हो गया जिनके लिए बूर atomic model क्या होता है? applicable होता है अगर बूर मोडल वेलिड है तो एनरजी का फॉर्मूला माइनस का 13.6 Z square upon N square electron volt होता है N की value बढ़ेगी तो energy भी बढ़ेगी 1S, 2S, 2P 3S, 3P ठीक है, 3D 4S, 4P 4D, 4F N की value बढ़ेगी N की value बढ़ेगी जिनके लिए N सेम उनकी energy भी सेम ये तो single electron species hydrogen जैसे होगे लेकिन multi electron species होता है जिनमें electron एक से ज़ादा होता है उसमें energy जो होता है वो only for N पे depend नहीं करता है energy को कौन represent करता है N plus L जिसके लिए N plus L की value maximum उसके लिए energy भी maximum किसी case में N plus L की value सेम आ जाए उस condition में N की value minimum तो energy भी minimum ये concept होता है ठीक है जैसे 3D 4P 3,4 L की value 2,1 N plus L 5,5 N plus L अगर सेम आ गया उस condition में आपको सिदा ये चेक करना है कि N की value जादा किसके लिए 4P तो 4P की energy जादा होगी किसे? 3D ओके है? ये N plus L का rule है अब आते हैं इस वाले question पर ये वोला है the correct option बताईएगा इसका correct option क्या होगा? मेरे पास orbital है 4D 5P 5F 6P N की value, L की value N plus L 4,2,6 5,1,6 5,3,8 6,1,7 5F की सबसे जादा होगी ये गया, ये गया 5F के बाद में 6P सही चल रहे हैं दोनों जगा उसके बाद में जब दोनों से हम आ जाए तो N की value जादा 5P 3rd is the correct option बहुत elementary से option है देखो, नीद 2015 में इससे पहले option आया है which is the correct order of increasing energy of the listed orbital in the atom of titanium titanium single electron species नहीं है ना, multi electron है वैसे भी 22 electron है उसके अंदर तो अगर 22 electron है तो उसमें check करने का तरीका ये ही तो रहना चीए N plus L का rule लगाओ, कौन-कौन से orbital है 4S, 3S, 3P, 3D N की value 4, 0, 4 3, 0, 3 3, 1, 4, 3, 2, 5 तो सबसे ज़्यादा 3D की ये लो 3D तो ये गया 3D के बाद में N और L प्लस यहां पे से हैं तो 4S, 3D के बाद में 4S ये लो 33, दो इलेक्ट्रोन जो एक ही कख्षक में उनमें अंतर किसके द्वारा क्या जा सकता है पावली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ये बूलता है कि किसी भी एटम में 2 इलेक्ट्रोन की 4 क्वांटम नंबर सेम नहीं हो सकती है 3 ही क्वांटम नंबर मेग्जिमम सेम होगी इसका कॉन्कूलूजन ये निकलता है एक और्बिटल में मेग्जिमम 2 इलेक्ट्रोन होते है और उनका spin क्वांटम नंबर जो होगा वो अपोजित होगा means 1 और्बिटल contains maximum 2 इलेक्ट्रोन with opposite spin जब उनका spin opposite हुआ तो उनका spin quantum number क्या होगा A का plus half तो दूसरे का minus half तो दो electron है A की orbital में तो वो opposite spin क्यों होगे अगर opposite spin क्यों होगे तो उनकी कौन सी quantum number जोगी वो 100% different होगी spin quantum number ये लो ये Pauli exclusion principle है मैंने statement बुला है दो electron की 4 quantum number same atom में कभी भी equal नहीं हो सकती है conclusion क्या एक orbital में maximum दो electron with opposite spin 34 नीट 2017 का कुशन है which one is the wrong statement Heisenberg का uncertainty principle ये कहता है कि microscopic system होता है उनके लिए position और momentum का एक साथ simultaneously accurate measurement is not possible momentum and position का accurate measurement एक साथ possible नहीं है microscopic system होना चीए अपने जैसा macroscopic नहीं होना चीए means electron Heisenberg का uncertainty principle ये होता है delta x into delta p जो होता है वो greater than equal to h upon 4 pi होता है ये उन सब के लिए valid है क्यों देखेगा इधर जोग उनिट आ रही है वो joule into second है इधर भी unit क्या होगी joule into second तो Heisenberg का uncertainty principle उन सब के लिए valid होता है जिनके लिए unit क्या होती है joule into second तो देखेगा इधर unit joule into second है तो energy joule में ये second में तो इसके लिए भी valid है पहला सही है half filled and fully filled orbitals have greater stability due to greater exchange energy and greater symmetry and more balance arrangement बिल्कुल सही है half filled और full filled orbital जो होता है वो stability के reason एक तो symmetry उसके अंदर जादा होती है और एक exchange energy अब आपके दिमाह में आ रहा है exchange energy क्या होती है exchange energy का मतलब होता है same spin के electron parallel spin के electron अपनी position exchange करता है तो जो energy associate होगी ये वाला इसके साथ कर सकता है ये इदर ये इदर 3, 4, 5 और ये वाला 6 कितने exchange हुए 6 ये अगर half filled configuration लेता हूँ तो इसके लिए number of exchange देखना ये 4, ये 3, ये 2, ये 1 तो total exchange कितने 10 number of exchange जादा है तो exchange energy जादा होगी इसका हमले इनकी stability जादा होगी ये भी सही statement है true है the energy of 2s orbital is less than the energy of 2p orbital in case of hydrogen-like atom hydrogen-like atom में energy only 4 किसके उपर depend करता है n पर अगर n की value same है तो energy b क्या होगी same होगी अगर n की value same है तो energy b क्या होगी same होगी ये देखेगा question कहा कहया था yellow 2s और 2p की energy क्या होगी देखो same hydrogen-like atom में तो ये कह रहा है कि less होनी चीए तो गलत भूल रहा है false statement रहा d brogley wavelength का formula lambda is equal to h upon mv last question देखेगा 35 which one is the wrong statement the electronic confusion of nitrogen atom 1s to 2s to 2pz ये गलत होगया इसके according गलत होगया huns rule of maximum multiplicity wrong statement first ही हो गया huns rule of maximum multiplicity ये कहता है कि जब electron को degenerate orbital में fill किया जाता है उस condition में maximum number of unpaid electron with parallel spin आपको मिलना चीए maximum number of unpaid electron with parallel spin आपको मिलना चीए ये huns rule of maximum multiplicity है यहाँ पे maximum number of unpaid electron तो मिल गए लेकिन क्या तीनों का spin parallel है क्या नहीं तो ये पहला statement wrong हो गया dz square के लिए m की value 0 होती ही बिल्कुल सही है dz square के लिए m की value 0 होगा pz के लिए m की value 0 होता है orbital is designed by 3 quantum number अभी बोला electron के लिए 4 quantum number चीए n, l, m और s ठीक है total orbital angular momentum of electron in s orbital is equal to 0 तो जब l की value s orbital के लिए 0 होती है तो इसके लिए क्या जाएगा 0 तीनों statement true है पहला statement false है ओके यह अपन ने इस वाले chapter के अंदर atomic इस वाले video के अंदर atomic structure and redox reaction कर लिए ठीक है तो तीन topic अपन कर चुके है 35 question भी कर लिए ठीक है जितने exam में 13 से लेके 22 तक question आया है trend यह आख देखेगा atomic structure के almost 21 question है हर साल 2 question आते है और बहुत simple से elementary उनके आज़ पास के जितने भी question बनने की possibility थी वो भी मैंने आपको एक just idea दे दिया है ओके, thank you